इस समय देश आज़ादी के 75 वर्ष निमित आज़ादी का अमरत महुत सो मना रहा है भारत की आज़ादी में पूने का अहितिहासी की योगदान रहा है लोकमान नितिलक, चापपेकर बंदू, गोपाल गणेश अगरकर, सेनापती बापाट, गोपाल कृष्ण देशमोक, आरजी बंडारकर, महावदेव गोविन रानरेजी जैसे अनेक इस धर्ती के सभी स्वतंतरता सेनानियों को मैं आदर पुर्वक्सरद्धान ली देता हूँ आज महराश्ण के विकास के लिए समर्पित रहे, रामभाव मारगी जी की पुन्यतिती भी है मैं आज बाबा साथ पुरंदरी जी को भी आदर पुर्वक्याद कर रहा हूँ कुछ देर पहले ही मुझे छत्रपती सिवाजी महराज की भव्य प्रतिमा का लोकारपन करने का सोभागी मिला है हम सभी के रदय में सदा सरवदा बसने वाले छत्रपती सिवाजी महराज की ये प्रतिमा युवा पीडी में आने वाली पीडियों में राष्ट भक्ति की प्रिरिणा जगाएगी आज पूरे के विकास से जुड़े अनेक अन्य प्रकल्पों का उद्घाटन और सिलान्याज भी हुआ है ये मेरा स्वभाग्य है कि पूरे मेट्रों के सिलान्याज के लिए आपने मुझे बुलाया था और अब लोकारपन का भी आपने मुझे आउसर दिया है पहले सिलान्याज होते थे तो पता है नहीं चलता था कब उद्घाटन होगा साथ्यों ये घटना इसलिए महत्वपुन है कि इसमें ये संदेश भी है कि समय पर योजनाओं काव पूरा किया जा सकता है आज मुला मुठा नदी को प्रदुशन से मुक्त करने के लिए ग्यारा सो करोड रुपिय के प्रोजेक्ट पर भी काम आरम हो रहा है आज पूरे को इबसे भी मिली है बानेर में इबस के डीपो का उद्गाटन हुआ है और इन सब के साथ और मैं उसाजी को अभिनंदन देता हूँ आज पूरे के अनेक विवीतदा परे जीवन में एक सुहाना तोफा आरके लक्ष्वनजी को समर्पीत एक बहत्रीन आर्ट ग्यालेरी मुज्यम भी पूरे को मिला है मैं उसाजी को उनके पूरे परिवार को क्योंकि मैं लगातार उनके संपर्क में रहा हूँ उनका उत्सव एक मन में लगन और काम को पूरा करने के लिए दिन दाज जुटे रहना मैं वाकई पूरे परिवार का उसाजी का अभिनंदन करता हूँ इन सभी सेवाकारियों के लिए मैं आज पूरे वास्यों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और साथ-साथ हमारे दोनों मेर साइबान को उनकी टीम को तेज गती से विकास के अनेक काम करने के लिए भी बहुत बधाई देता हूँ भाई और बहनों पूने अपनी सांस्कृतिक अध्यात्मिक और राष्ट भक्ति की चेत्रा के लिए मशूर रहा है और साथ ही पूने ने एजुकेशन रीसर्ट एंड डेवलप्मेंट आईटी और अटो मिलबेल के चेत्र में भी अपनी पहचान निरंतर मजबूत की है ऐसे मैं आधुनिक सुविधाएं पूने के लोगों की जरुत है और हमारी सरकार पूने वासियों की इसी आवश्यक्ता को ध्यान में रखते हुए अनेक मोर्चों पर काम कर रही है अभी थोड़ी दिर पहले मैंने गरवारे में आनन नगर तक पूने मेट्रो में सफर किया है ये मेट्रो पूने में मोबिलिटी को आसान करेगी प्रदूशन और जाम से रहात देगी पूने के लोगों की एज अब लिविंग बढ़ाएगी पांच शे साल पहले हमारे देवेंद्र जी जब यहां मुक्कमिंत्री थे तो इस प्रोजेक को लेकर वो लगाता और दिल्ली आते रहते थे बड़े उमंग और उत्षा के साथ वो इस प्रोजेक के पीछे लगे रहते थे मैं उनके प्रहत्नों का भी अभिनंदन करता हूँ साथ यो कोरोना महामारी के बीज भी इस सेक्षन आज सेवा के लिए तयार हुआ है पूरे मेट्रो के संचालन के लिए सोलर पावर का भी व्यापक उप्योग हो रहा है इससे हर साल लगबग 25,000 तन कार्बन डायोगसाइड का एमिशन रुकेगा मैं इस प्रोजेक्ट से जुड़े सभी लोगों का खास करके सभी स्रमीकों का रदय से आभार व्यक्तर करता हूँ आपका ये योगदान पूने के प्रोफेशनल्स यहां के स्टूडेंट्स यहां के सामान्य मानवी को बहुत मदद करेगा साथियों हमारे देश में कितनी तेजी से शेहरी करन हो रहा है इसे आप सभी भली भाती परिचीत है माना जाता है कि साल 2030 तक हमारी जनसंख्या शहरी जनसंख्या साथ करोड को पार कर जाएगी शहरों की बढ़ती हुई आबादी अपने साथ अनेक आउसर लेकर के आती है लेकिन साथ साथ चुनोतियां भी होती है शहरों में एक निश्चित सिमा में ही फ्लाय ओवर बन सकते हैं जनसंख्या बढ़ती जाए कितने फ्लाय ओवर बनाएंगे कहां कहां बनाएंगे कितनी शड़के चोडि करेंगे कहां कहां करेंगे ऐसे में हमारे पास बिकल्प एक ही है मास्ट ट्रांस्पोर्टेशन की ववस्ताओं का जादा से जादा निर्मान इसलिए आज हमारी सरकार मास्ट ट्रांस्पोर्टेशन के साधनों और विशेश कर मेट्रो कनेक्टिविटी पर खास द्यान दे रही है 2014 तक देश के सिर्फ दिल्ली NCR में ही मेट्रो का एक व्यापक विस्तार हुआ था बाकी इकका दुकका शहरों में मेट्रो पहुंचनी शुरू हुई थी आज देश के दो दर्जन सहतिक शहरों में मेट्रो या तो ऑप्रेशनल हो चुकी है या फिर जल्द चालू होने वाली है इसमें भी महाराष्टर की हिस्सेदारी है मुंबई हो पूने पिम्परी चिंचवड हो ठाने हो नागपूर हो आज महाराष्टर में मेट्रो नेट्वर का बहुत तेजी से विस्तार हो रहा है आज के इस अवसर पर मेरा एक आग्रव पूने और हर उस शहर के लोगों से है जहां मेट्रो चल रही है मैं प्रभुत्तन आग्रिकों से विशेश आग्रव करूँगा समाज में जो बड़े लोग कहे जाते हैं उनसे मैं विशेश आग्रव करूँगा कि हम कितने ही बड़े क्यों न हुए हो मेट्रो में यात्रा की आदत समाज के हर वर्ग को डालनी चाहिए अब जितना जादा मेट्रो में चलेंगे उतना ही अपने शहर की मदद करेंगे भाई और बैनो इकीसवी सदी के भारत में हमें अपने शहरों को आधुनिक भी बनाना होगा और उनमें नई सुविदाएं भी जोड़नी होगी बविश्य के भारत के शहर को धान में रखते हुए हमारी सरकार अनेकों परियोजनाव पर एक साथ काम कर रही है हमारी सरकार का प्रयास है कि हर शहर में जादा से जादा ग्रीन ट्रांस्पोर्ट हो इलेक्ट्रिक बसों हो इलेक्ट्रिक कारे हो इलेक्ट्रिक दोपईया वाहन हो हर शहर में स्मार्ट मॉबिलिटी हो लोग ट्रांस्पोर्ट सुविदाओं के लिए एक ही कार का इस्तमाल करे हर शहर में सुविधा को स्मार्ट बनाने वाले इंटीग्रेटेड कमान एंड कंट्रोल सेंटर हो, हर शहर में सर्कुलर एकोनोमी को मजबुद बनाने वाला आधुनिक वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टिम हो, हर शहर को वाटर प्रस बनाने वाले परियाप्त आधुनिक सिवेज ट्रिट्मेंट प्लांट हो, जल्ग स्लोतों के सवरक्षन का बहतर इंतिजाम हो, हर शहर में वेस्ट वेस्ट क्रेट करने वाले गोबरदन प्लांट हो, बायो गैस प्लांट हो, हर शहर एनर्जी एफिशन्सी पर जोर दें, हर सहर की स्ट्रिट लाइट है, स्मार्ट, एलिडी बल्ट से जगमगा है, इस वीजन को लेकर हम आगे बढ़ रहें हैं, शहरों में पेजल और ड्रेनेज की स्थित्व को सुधारने के लिए, हम अम्रित बिशन को लेकर के, अनेक भीत इनिशेटिव लेकर के चल रहें हैं, हमने रेरा जैसा कानून बढ़ाया, ताकि जो मद्जंबर के परिवार कभी इस कानून के अभाव में परिशान होते थे, पैसे देते थे, सालों निकल जाते थे, मकान नहीं मिलता था, उन सारी समस्याओं का समाधान, जो कांगेज में बताये जाता था, वो मकान नहीं होता था, बहुत सारी अव्यवस्ताय होते थी, एक प्रकारत है हमारा मद्जंबर के परिवार, जो जिन्दिगी की बहुत बड़ी पूझी से, अपना एक घर बनाना चाहता है, वो घर बनन जुक्षा देने के लिए ये रेरा का कानौन बहुत बड़ा काम कर रहा है, हम शहरों में विकास की स्वस्त प्रतिश्परदाबी विक्सित कर रहे हैं, ताकि स्वच्चता पर स्थानिय निकायों का पूरा फोकस रहे, अर्बन प्लानिंग से जुड़े इन विश्यों पर ध्यान दिया गया है, भाई और बेनों, पूने की पहचान ग्रीन फ्यूल के सेंटर के रुप में भी ससक्त हो रही है, प्रदूशन की समस्या से मुक्ती, कच्चे तेल के लिए विज़े सी नर्वर्दा को कम करने, और किसानों की आए बढ़ाने के लिए, हम इथेनॉल पर बायो फ्यूल पर फोकस कर रहे हैं, पूने में बड़े स्तर पर इथेनॉल ब्लैंडिंग से जुड़ी सुविदाए स्थापित की गई है, इससे यहां आतपास के गन्ना किसानों को भी बहुत बड़ी मदद मिलने वाली है, पूने को स्वच और सुंतर बनाने के लिए भी आज महान अगरपालिका ने अनेक काम शुरू किये हैं, बार बार आने वाली बार और प्रदूशन से पूने को मुक्ति देने में ये सैंक्रो करोड रुपी के प्रोजेक्ट बहुत उप्योगी होने वाले हैं, मुला मुठा नदी की साफ सफाई और सवंदर्य करण के लिए भी पूने महानगरपालिका को केंद्र सरकार पूरा सैयोग दे रही हैं, नदिया फिर से जवंत होगी, तो शहर के लोगों को भी सुकुन मिलेगा, उन्हें भी नई उर्जा मिलेगी, और मैं तो शहरों में रहने वालों को आग्र करूँगा, कि साल में एक बार तीथी ताई करके रेगुलर नदी उत्सवं मनाना चाहिए, नदी के प्रती सत्हा, नदी का महत्वाए, परیावरन की दुरुष्टी से प्रसिक्षान, पूरे शहर में नदी उत्सवं का वातोन बनाना चाहिए, तब जाकरके हमारे नदियों का महत्व हम समझेंगे, पानी के एक बुंद-बुंद का हम महत्व समझेंगे, किसी भी देश में आधूनिक इंफ्रासेक्टर के विकास के लिए जो चीज सबसे जरूरी है वो है स्पीड और स्केल लेकिन दसकों तक हमारे हाँ ऐसी व्यवस्ता हैं रही कि अहम परियोजनाओं का पुरा होने में काफी देर हो जाती थी इस सुस्त रविया देश के विकास को भी प्रभावित करता रहा है आज के तेजी से बढ़ते हुए भारत में हमें स्पीड पर भी ध्यान देना होगा और स्केल पर भी इसलिए ही हमारी सरकार ने पी-एम गतिशक्ती नेशनल मास्ट्रल प्लान बनाया है हमने देखा है कि अक्सर परियोजनाओं में देरि की वज़य होती है अलग-अलग विभागों में अलग-अलग मंतारों में सरकार में तालमेल की कमी इस वज़य से होता यह है कि जब बरसों के बार कोई परियोजना पुरी हुपी होती है तो वो आउट्डेटेड हो जाती है उसकी प्रासंगिता ही खत्म हो जाती है पीम गतिशक्ती नेस्टनल मास्टनल प्लान इनी सारे विरोधा बासों को दूर करने का काम करेगा जब एक इंटीगरेटेड फोकस के साथ काम होगा हर स्टेगोडर के पास परियापत जानकारी होगी तो हमारे प्रोजेक्ट भी समय पर पूरे होने की संभावना बढ़ेगी इससे लोगों की दिक्कतें भी कम होगी देश का पैसा भी बचेगा और लोगों को सुविदाये भी जादा मिलेगी भाई और बेनों मुझे इस बात का भी संतोस है कि आधुनिक्ता के साथ साथ पुने की पुरानिक्ता महाराश्चत के गवर्व को भी अर्बन प्लानिंग में उतनाई स्थान दिया जा रहा है ये भूमी संत ग्यानेश्वर और संत तुकाराम जैसे प्रेरख संतों की रही है कुछ महिने पहले ही स्री संत ग्यानेश्वर महराच पालखी मार्ग और संत तुकाराम महराच पालखी मार्ग का सलान्यास करने का सवभागे मुझे मिला है अपने इतिहास पर गर्व करते हुए आदुनिक्ता की विकास यात्रा यूही सतत चलती रहे इसी कामना के साथ पूरे के सभी नागरिकों को फिर से बहुत बहुत बदाई बहुत बहुत धन्यवाद